Hello students, physics in easyway में आपका स्वागत है। Physics in easyway के साथ कॉन्सेप्ट को समझना हुआ सबसे आसान। तो आज का जो हमारा लेक्चर है वो है ORBITAL ANGULAR MOMENTUM और उसके COMMUTATOR RELATIONS के बारे में। स्पिन Angular Momentum के बारे में हम इससे नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो जैसे कि आप लोग जानते हैं, जो Angular Momentum होता है वो आर और पी का आपका क्रॉस प्रोडक्ट होता है, यानी कि पोजीशन एंड लीनियर मोमेंटम का क्रॉस प्रोडक्ट होता है। तो अगर हमें क्रॉस प्रोडक्ट को सॉल्व करना है तो हमें डिटर्मिनेंट की रिक्वायरमेंट होती है, जिस डिटर्मिनेंट में आई जे के कैप आपके आएंगे रो वन में और सेकंड रो में आएगा जो आर वेक्टर होता है इसके कंपोनेंट्स। आर वेक्टर को हम किस तरह से लिखते हैं, आर वेक्टर को हम लिखते हैं X I cap plus Y J cap plus Z K cap. तो इस आर वेक्टर का एक्स कंपोनेंट यहाँ पर आया, वाई कंपोनेंट यहाँ पर आया, जेड कंपोनेंट यहाँ पे आया। फिर क्रॉस इसका किसके साथ है, पी के साथ है। तो ऐसे ही आप, आपका जो लीनियर मोमेंटम है उसके जो कोऑर्डिनेट्स बन जाएंगे P X I cap plus P Y J cap plus P Z K cap. इसलिए आपका यहाँ पर एक्स कंपोनेंट, यहाँ पे वाई कंपोनेंट एंड यहाँ पर जेड कंपोनेंट लिखा गया। देन उसके बाद हमने इसको एक्सपेंड कर दिया है। एक्सपेंड करने के लिए पहले यहाँ पर आपका आएगा आई कैप। आई कैप के पास आप y को पी जेड से मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस जेड को पी वाई से मल्टीप्लाई करेंगे। फिर इस जे को लेंगे नेगेटिव का, नेगेटिव का जे। फिर आप क्या करेंगे, x को पी जेड से माइनस मल्टीप्लाई करेंगे एंड z को पी एक्स से मल्टीप्लाई करके माइनस कर देंगे। सिमिलरली जब आप k के रिस्पेक्ट में एक्सपेंड करेंगे तो x को पी वाई से मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस y को पी एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे। इस तरह से आप Angular Momentum के डिटर्मिनेंट को एक्सपेंड कर देंगे। अब यहां पर जो आपका ये बना इसे बोलते हैं हम एल एक्स, यानी कि x component of angular momentum. Negative के साइन के साथ इसको बोलेंगे हम y component of angular momentum और इसको बोलेंगे हम z component of angular momentum. अगर इन कंपोनेंट्स को मैं लिखूं तो आपका जो एल एक्स है यानी कि एक्स कंपोनेंट हो जाएगा, वो हो जाएगा आपका y P Z minus Z P Y. ऐसे आपका जो वाई कंपोनेंट है वो हो जाएगा L Y equals to negative को अंदर मल्टीप्लाई तो ये पॉजिटिव हो जाएगा, तो जेड पी एक्स पहले आएगा एंड एक्स पी जेड बाद में आएगा। एंड सिमिलर जो जेड कंपोनेंट है वो कितना हो जाएगा आपका X P Y minus Y P X. तो ये आपके Angular Momentum के एक्स वाई जेड कंपोनेंट्स हो गए। अब यहाँ पर हमारे पास कुछ इंपॉर्टेंट COMMUTATOR RELATIONS हैं। पहला COMMUTATOR RELATION है इस एक्स कंपोनेंट का इस वाई कंपोनेंट के साथ COMMUTATOR RELATION, यानी कि L X comma L Y commutator bracket के अंदर हमने लिख दिए हैं। अब एल एक्स की जो वैल्यू है ये रही एल एक्स की value Y P Z minus Z P Y, यहां पुट कर दी Y P Z minus Z P Y. Similarly हमने यहां पर एल वाई की वैल्यू भी पुट कर दी Z P X minus X P Z, Z P X minus X P Z. अब इसके बाद हम यहाँ पर कम्यूटेटर ब्रैकेट की प्रॉपर्टीज की हेल्प से इस पूरे कम्यूटेटर ब्रैकेट का जो फाइनली क्या रिजल्ट निकल के आ गया ये हम प्रूफ करने वाले हैं।
तो सबसे पहले हम करेंगे हम क्या, इसको आप इसके साथ ले लेंगे, यानी कि y p z minus z p y को आप z p x के साथ ले लेंगे। ये देखो एक कम्यूटेटर ब्रैकेट में, फिर यहाँ माइनस का साइन है, फिर इसको आप इसके साथ ले लेंगे। बेसिकली कि कम्यूटेटर ब्रैकेट की एक प्रॉपर्टी है a comma b plus c, इस तरह का अगर कम्यूटेटर ब्रैकेट है तो इसमें आप पहले इस ए को बी के साथ, यानी कि ए कम्यूटेटर बी, फिर प्लस का साइन एंड फिर ए का कम्यूटेटर सी के साथ आप लिख सकते हैं। तो इस तरह से हमने यहाँ पर प्रॉपर्टी लगाया, इसको हम ए मान लें, इसको बी मान लें, माइनस इसको सी मान लें। तो पहले हमें ए को लिखना है बी के साथ, फिर माइनस का साइन आएगा, फिर ए को लिखना है सी के साथ। तो बेसिकली यहाँ पे कम्यूटेटर की प्रॉपर्टी यहाँ पर यूज की गई है। इसके बाद अगेन हम इसको अलग कर लेंगे, यानी कि वाई पी जेड को हम करेंगे जेड पी एक्स के साथ, यहाँ पर लिखेंगे, फिर माइनस का साइन लगाएंगे एंड जेड पी वाई को करेंगे जेड पी एक्स के साथ, जेड पी वाई को जेड पी एक्स के साथ। सेम ऐसी प्रॉपर्टी लगाई गई है। ऐसे ही आपका ये माइनस का साइन है एंड ब्रैकेट हमने स्टार्ट कर दिया है। वाई पी जेड को हम करेंगे एक्स पी जेड के साथ, y p z and x p z, फिर ब्रैकेट का साइन लगाएंगे और फिर जेड पी वाई को भी हम करेंगे एक्स पी जेड के साथ। उसके बाद जहां पर, अ, कम्यूटेटर ब्रैकेट की एक प्रॉपर्टी होती है कि अगर आपके पास यहां पर एक्स का फंक्शन है कोई और यहां पर भी कोई एक्स का दूसरा फंक्शन है तो उसे कम्यूटेटर ब्रैकेट जीरो होता है। यानी कि अगर यहां पर ध्यान से देखें इस कम्यूटेटर ब्रैकेट को और इसको ध्यान से अगर हम देखें तो यहाँ पे आपका पी वाई लिखा हुआ है, यहाँ पे आपका पी एक्स लिखा हुआ है, बट यहाँ पे आपका क्या है, जेड है और जेड है। जेड और जेड सेम होने की वजह से इस कम्यूटेटर ब्रैकेट की वैल्यू जीरो हो जाएगी। सिमिलरली यहाँ पे भी ऐसे ही होगा, यहाँ पे देखो P Z and P Z दोनों में सेम है, यहाँ पे भी पी जेड है, यहाँ पे पी जेड, इसलिए क्या होगा इस कम्यूटेटर ब्रैकेट की वैल्यू भी जीरो हो जाएगी। तो आपके पास बचेगा, अ, Y P Z comma Z P X इधर, और फिर ये वाला माइनस ये वाला minus plus and Z P Y X P Z एक कम्यूटेटर ब्रैकेट के अंदर आ जाएंगे। अब इन दोनों को हमें और सॉल्व करना है इसके आगे। अब इसके आगे हम जो फॉर्मूला लगाने वाले हैं वो हमारे पास है ए बी सी का कम्यूटेटर जो होता है उसको हम लिखते हैं ए बाहर से बी सी का कम्यूटेटर प्लस ए और सी का कम्यूटेटर और बी बाहर से। तो इस फॉर्मूले को हम यहाँ पर अप्लाई करने वाले हैं, जिसमें हम यहाँ पर अगर इसको हम ए मान लें, इसको हम बी मान लें, इसको हम सी मान लें, तो उसके अकॉर्डिंग पहले बाहर से ए आएगा, तो इसलिए पहले बाहर से वाई आएगा, तो वाई यहां पर लिखा हुआ है आपका ये, फिर बी और सी का कम्यूटेटर हो जाएगा, तो पी जेड और Z P X, P Z and Z P X का कम्यूटेटर यहां पे कर लेंगे, फिर प्लस फिर ए सी का कम्यूटेटर आएगा, ए वाई है and C Z P X है, तो Y and Z P X का कम्यूटेटर आएगा और बी को बाहर से लिखेंगे, बी हमारा पी जेड है वो बाहर से आ जाएगा आपका, ठीक है, प्लस अब ऐसे ही तुम्हारा हमें इसमें भी लगा देना है, इसमें भी हम इसको ए मान लेंगे, इसको बी मान लेंगे, इसको सी मान लेंगे। तो उसके संग बाहर से क्या आएगा, पहले ए आएगा, तो ए मतलब जेड, तो जेड को बाहर से लिखा जाएगा एंड बी सी का कम्यूटेटर यानी कि P Y and X P Z, P Y and S P Z का कम्यूटेटर प्लस फिर ए सी ब्रैकेट के अंदर Z and X P Z bracket के अंदर और बी बाहर से यानी कि पी वाई बाहर से हो जाएगा आपका। उसके बाद हमारे पास जो यहाँ पर कम्यूटेटर रिलेशन बच गए ये basically position and linear momentum के कम्यूटेटर रिलेशन है। इनके अकॉर्डिंग अगर पोजीशन और लीनियर मोमेंटम सेम डायरेक्शन में है तो आपका आंसर नॉन ज़ीरो आता है। अदरवाइज़ अगर position and momentum different different direction में है तो आंसर ज़ीरो होता है। फॉर एग्जांपल जैसे पहले कम्यूटेटर को अगर हम ध्यान से देखें तो यहाँ पर आपको z कंपोनेंट दिख रहा है पोजीशन का, और यहाँ पर आपको z कंपोनेंट दिख रहा है लीनियर मोमेंटम का, तो इनका आंसर नॉन ज़ीरो मिलेगा, ठीक है। वैसे उनको सॉल्व करने की ट्रिक होती है, बट याद आप ऐसा कर सकते हैं कि z and P Z same same component, इसलिए इसका आंसर नॉन ज़ीरो आएगा। अब क्या आएगा वो हम नेक्स्ट सॉल्व करेंगे आगे। अब सेकंड कम्यूटेटर की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर जो पोजीशन है वो y है और यहाँ पर जो मोमेंटम है वो वो x है, दोनों के डिफरेंट डिफरेंट डायरेक्शन है, तो इसलिए इसका आंसर ज़ीरो आएगा आपका। सिमिलरली अगर इसको हम बात करें तो यहाँ पोजीशन तो आपका x है और जो मोमेंटम है y डायरेक्शन पे है, तो डिफरेंट डायरेक्शन होने की वजह से इस कम्यूटेटर रिलेशन का आंसर भी ज़ीरो आएगा। और लास्ट वाले को अगर हम ध्यान से देखें तो यहाँ पर z लिखा है आपका पोजीशन और जो मोमेंटम है वो भी z डायरेक्शन पर है, तो दोनों सेम डायरेक्शन में होने की वजह से इसका आंसर भी नॉन ज़ीरो होगा, यानी कि आपके दो जो कम्यूटेटर रिलेशन है ये ज़ीरो हो जाएँगे। और पहले को और लास्ट वाले को हम सॉल्व करेंगे, इसलिए पहले हमने ये वाला कम्यूटेटर यहाँ लिखा है और ये वाला यहाँ लिखा है, बाकी सब क्या हो गए, ज़ीरो हो गए। अब यहाँ पर अगेन हम एक प्रॉपर्टी लगाएँगे जिसके जो हमारी यहाँ पर लिखी हुई है A B C equals to B A C plus A B C, यानी कि अगर आपको ए और बी सी का कम्यूटेटर रिलेशन निकालना, जैसे यहाँ पर क्या था, यहाँ पे ए बी और सी का था, यहाँ पर क्या है ए एंड बी सी का, तो पहले बी लिखोगे, ए सी का कम्यूटेटर निकालोगे एंड फिर ए बी का कम्यूटेटर निकालोगे, देन सी को बाहर से मल्टीप्लाई करके लिख देंगे। तो यहाँ पे इसको ए मान लेंगे हम और इसको बी सी मान लेंगे, बी एंड सी। तो इसके अकॉर्डिंग पहले यहाँ पर बी ए सी लिखोगे आप, यानी कि बी बाहर से आएगा तो जेड बाहर से आएगा, एंड ए सी यानी कि P Z and P X का हम कम्यूटेटर निकालेंगे, तो P Z and P X का यहाँ पे कम्यूटेटर लिखा हुआ है, और जो वाई बाहर से कॉमन है, ये वाला वाई यहाँ से बाहर से कॉमन लिखा गया, ये वाला वाई कॉमन लिखा गया और इस ब्रैकेट में हमें कम्यूटेटर का प्रॉपर्टी यूज की गई है, ठीक है। अब यहाँ पर अगर हम ध्यान से देखें तो प्लस में क्या आएगा, पहले ए और बी का कम्यूटेटर लिखोगे आप, ए आपका पी जेड है और बी आपका जेड है, तो पी जेड एंड जेड का कम्यूटेटर बाहर से क्या होगा, सी मल्टीप्लाई होगा, बाहर से पी एक्स आपका मल्टीप्लाई हो जाएगा। सिमिलर यहाँ पे भी ऐसे किया गया है, इसको हम ए मानेंगे, इसको बी मानेंगे, इसको सी मानेंगे, तो यहाँ पे मैं ए बी सी लिख देता हूँ, ए बी सी लिख देता हूँ। पहले हमारा ए सी का कम्यूटेटर आएगा एंड बी बाहर से मल्टीप्लाई होगा, बी का मतलब एक्स, तो एक्स यहाँ बाहर से मल्टीप्लाई होगा एंड ए सी यानी कि जेड एंड पी जेड का कम्यूटेटर आएगा, जेड एंड पी जेड का, प्लस फिर हमारा ए बी का कम्यूटेटर आएगा यानी कि जेड एंड एक्स का कम्यूटेटर आएगा एंड जो पी जेड होगा उसको बाहर से लिखा जाएगा, और यहाँ पर जो पी वाई बाहर से मल्टीप्लाई था उसको बाहर से यहाँ पर कॉमन ले लिया गया है। अब यहाँ पर हमारे पास सेम वही प्रॉपर्टी है आपके पास कि जो आपका ये ब्रैकेट है इसमें यहाँ पर एक्स है, यहाँ पर जेड है, डिफरेंट है इसलिए जीरो।
ये सेम है नॉन जीरो, ये सेम है नॉन जीरो, ये डिफरेंट है जीरो। तो यानी कि ये वाला कम्यूटेटर ब्रैकेट डिफरेंट कोऑर्डिनेट होने की वजह से, ये वाला भी डिफरेंट कोऑर्डिनेट होने की वजह से जीरो हो गया, और ये दोनों सेम होने की वजह से नॉन जीरो हो गए। अब इसको अगेन हम यहाँ पर अगर लिखना चाहें तो यहाँ पर पास y है, यहाँ पर पी जेड एंड जेड का कम्यूटेटर है एंड देन पी एक्स है। यहाँ पर यहाँ पर x लिखा हुआ है, z पी जेड का कम्यूटेटर है एंड देन वहां से पी वाई मल्टीप्लाई हो गया है। अब अगेन इस कम्यूटेटर की बात करें अगर हम, तो हम उससे पहले एक काम कर सकते हैं, हम इसको z को पहले पी जेड को बाद में लिखकर यहाँ पर एक प्रॉपर्टी लगा सकते हैं कि अगर आपके पास ए बी का कम्यूटेटर है तो उसको आप माइनस करके बी ए का कम्यूटेटर कर सकते हैं। यानी कि अगर आप इनको स्विच करते हैं आपस में पोजीशन को इनकी, तो आगे नेगेटिव साइन को हम यहाँ पर इंट्रोड्यूस कर सकते हैं। इसका मतलब जब आपका Z, P Z and Z है, इसको अगर मैं Z P Z लिखूं तो आपस में माइनस आ जाएगा। और जिसका कम्यूटेटर की वैल्यू होती है Z P Z की, Z P Z की, वो आयोटा एच क्रॉस होती है quantum mechanics में, और क्लासिकल मैकेनिक्स में वो वन आती है। क्लासिकल मैकेनिक्स में ना आयोटा एच क्रॉस को वन ले लेते हैं, तो इसकी वैल्यू भी आयोटा एच क्रॉस, देखो ये माइनस का वाई है, ये रहा माइनस, ये रहा वाई, और आयोटा एच क्रॉस इसकी वैल्यू आ गई यहाँ पी एक्स है आपका, प्लस ये आपका एक्स है यहाँ लिखा हुआ है, ये पी वाई यहाँ लिखा हुआ है, और इसकी वैल्यू आयोटा एच क्रॉस यहाँ लिख दी है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से आयोटा एच क्रॉस कॉमन ले लेंगे। तो अगर आप आयोटा एच क्रॉस कॉमन लोगे तो यहाँ बचेगा X P Y minus Y P X. देखो आयोटा एच क्रॉस कॉमन लेके बाद X P Y minus Y P X लिख दिया। और अगर आप ध्यान से देखें X P Y minus Y P X जो होगा आपका X P Y minus Y P X, ये आपका एल जेड के इक्वल होगा, यानी कि Angular Momentum के जेड कंपोनेंट के इक्विवेलेंट ये माना जाएगा। अब यहाँ पर अगर हम इसकी वैल्यू पुट कर दें तो आयोटा एच क्रॉस और ये एल जेड आ जाएगा। तो यानी कि हम इस ब्रैकेट को सॉल्व कर रहे हैं एल एक्स और एल वाई का कम्यूटेटर रिलेशन, और वो इक्वल आ गया iota H cross L Z के। तो एल एक्स और एल वाई का कम्यूटेटर जो होता है वो iota H cross L Z के इक्वल आता है, ये हमने यहाँ पर प्रूफ कर दिया। उसी तरह हम प्रूफ कर सकते हैं एल वाई एल जेड का जो कम्यूटेटर होता है वो iota H cross L X होता है, and L Z L X का जो होता है वो iota H cross L Y होता है। इसे याद करने का तरीका है कि आप इस साइक्लिक ऑर्डर को याद करिए, L X then L Y then L Z, यानी कि आप एल एक्स और एल वाई का जब कम्यूटेटर निकालेंगे तो वो आएगा वो iota H cross L Z आएगा। ऐसे अगर आप एल वाई और एल जेड का निकालेंगे तो वो आएगा iota H cross L X, ये देखो L Y iota H cross L X. और अगर आप एल जेड एल एक्स का निकालेंगे, एल जेड एल एक्स, तो आएगा iota H cross L Y. तो इस तरह से आप इसको याद कर सकते हैं। अगर आप इनके ऑर्डर को उल्टा कर देंगे, यानी कि जैसे एल एक्स एल वाई की वैल्यू इतनी है, अगर आप एल वाई एल एक्स यानी इनको स्विच करते हैं तो यहाँ पर नेगेटिव साइन आएगा। सिमिलरली इनको भी इंटरचेंज करने पर यहाँ नेगेटिव साइन आएगा, और इनको भी इंटरचेंज करने पर यहाँ पर नेगेटिव साइन इंट्रोड्यूस हो जाएगा। और ऐसे यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जो आपका एल यानी कि जो Angular Momentum एल है उसके जो कंपोनेंट्स होते हैं L X L Y L Z, वो क्या होते हैं, एल स्क्वायर के साथ कम्यूट करते हैं, यानी कि एल स्क्वायर के साथ वो कम्यूटेटर ब्रैकेट की वैल्यू जीरो निकल के आती है। यानी अगर आप एल स्क्वायर को एल के पहले कंपोनेंट एल एक्स या फिर इसको एल वाई के साथ या फिर इसको एल जेड के साथ कम्यूटेटर ब्रैकेट सॉल्व करके तो जीरो निकल के आता है। इनमें से एक प्रूफ मैं करवा रहा था, बाकी सारे प्रूफ ऐसी एज इट इज करने पड़ेंगे आपको। जैसे पहला वाला प्रूफ मैंने यहाँ पर लिया हुआ है, एल स्क्वायर का एल एक्स के साथ जब आप क्या करोगे, कम्यूटेटर ब्रैकेट को सॉल्व करोगे तो एल स्क्वायर की जो वैल्यू होती है वो L X square plus L Y square plus L Z square होती है। अब आपको एल एक्स स्क्वायर को इस एल एक्स के साथ अलग कर लेना है, फिर प्लस का साइन एल वाई स्क्वायर को एल एक्स के साथ अलग कर लेना है, प्लस का साइन एल जेड स्क्वायर को एल एक्स के साथ अलग कर लेना है। अब यहाँ पर जो पहला कम्यूटेटर ब्रैकेट है उसकी वैल्यू जीरो होगी, बिकॉज, uh, कम्यूटेटर ब्रैकेट की प्रॉपर्टी होती है कि अगर आपके पास क्या हो, यहाँ पर क्या हो, एक, uh, कोई एक्स का मतलब एक कोई फंक्शन हो एक्स का और यहाँ पर उसी एक्स का दूसरा फंक्शन हो जाए तो कम्यूटेटर जीरो निकल के आता है। यानी कि अगर कम्यूटेटर ब्रैकेट में यूज होने वाले जो ए बी दो वेरिएबल्स है वो सेम वेरिएबल के फंक्शन अगर हैं तो उनका कम्यूटेटर जीरो आता है। जैसे कि यहाँ पर एल एक्स है और ये एल एक्स का स्क्वायर है, तो ये भी फंक्शन एल एक्स का है और ये भी फंक्शन एल एक्स का, तो इनका कम्यूटेटर जीरो आएगा। हमें इन दोनों कम्यूटेटर को सॉल्व करना पड़ेगा बिकॉज यहाँ पर एक्स और वाई डिफरेंट है, यहाँ पर एक्स और एल जेड है ना, तो यहाँ पर हमें सॉल्व करना पड़ेगा। तो सॉल्व करने के लिए हमने पहले इनको इनको हमने एल स्क्वायर को एल वाई एल वाई लिख दिया और ऐसे एल जेड स्क्वायर को भी एल जेड एल जेड लिख दिया। अब एक, एक काम करेंगे हम, इसको ए बी सी मान लेंगे, इसको भी ए बी सी मान लेंगे और ए बी सी की जो प्रॉपर्टी जैसे इससे पहले लगाई थी हमने वही प्रॉपर्टी लगाकर हम इसको यहाँ पर सॉल्व कर लेंगे। यानी कि इसमें दो ब्रैकेट में चेंज स्प्लिट करेंगे, इसको भी हम दो डिफरेंट ब्रैकेट में स्प्लिट कर लेंगे। उसके बाद जो आपका एल वाई एल एक्स है उसकी वैल्यू यहाँ से निकालेंगे। एल एक्स एल वाई की इतनी वैल्यू होती है तो एल वाई एल एक्स के minus iota H cross L Z हो जाएगी, तो minus iota H cross L Z. ऐसे ही हमारा एल वाई एल एक्स के लिए निकाल देंगे यहाँ से, L Y L X, L Y L X, देखो उल्टा है तो माइनस में आ जाएगा, ये माइनस में आ जाएगी। फिर एल जेड और एल एक्स, एल जेड और L X iota H cross L Y हो जाएगा, आयोटा एच क्रॉस एल वाई, ऐसे L Z L X iota H cross L Y हो जाएगा। फिर अगर हम ध्यान से देखेंगे एल वाई एल जेड यहाँ पे भी है और आयोटा एच क्रॉस यहाँ पे, ये नेगेटिव का है, ये भी सेम टर्म है और नेगेटिव का है, ये भी सेम टर्म है पॉजिटिव का है, ये भी सेम टर्म पॉजिटिव का है, तो दोनों के दोनों नेगेटिव से पॉजिटिव कट के जीरो आंसर आ जाएगा। तो सिमिलरली आप बाकी के इन सभी को भी, इन बाकी के दोनों को भी आप प्रूव कर सकते हैं ऐसे कि जो आपका एल स्क्वायर है वो L X L Y L Z के साथ कम्यूट करता है। और रही बात, अ, लीनियर मोमेंटम की, यानी कि जो आपका एल एक्स है वो पी एक्स के साथ, एल वाई है पी वाई के साथ और एल जेड है पी जेड के साथ, ये कम्यूट करता है। यानी कि component of angular momentum commute with, uh, corresponding P components, यानी कि पी का एक्स कंपोनेंट एल के एक्स कंपोनेंट के साथ, पी का वाई कंपोनेंट एल के वाई कंपोनेंट के साथ एंड पी का जेड कंपोनेंट एल के जेड कंपोनेंट के साथ कम्यूट करता है। इसको हम नेक्स्ट वीडियो में प्रूफ कर लेंगे। अगर आपको इनमें से कोई प्रूफ नहीं हो पाता है आपसे तो मुझे कमेंट में बता दीजिएगा आप लोग, मैं आपको प्रूफ के एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो पर। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो उसको लाइक कर दीजिए, अगर चैनल पर नहीं आए तो सब्सक्राइब कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए।